हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Study With Abhishek. गाइस, लेके आ गया हूं Navy MR के लिए Geography का पार्ट टू। अच्छा, इसमें हम पिछले पाँच वर्षों के 300 प्लस प्रश्नों की सीरीज कर रहे हैं, जिसका पार्ट वन मैं करवा चुका हूं। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पार्ट वन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे जाकर के जरूर देखना। अभी ये पार्ट टू है जिसमें हम टोटल 15 क्वेश्चन करने वाले हैं और नेक्स्ट पार्ट से मैं 15 से बढ़ा करके अब 20 क्वेश्चन करवाने वाला हूँ। इस पार्ट में 15 क्वेश्चन है, लेकिन अब जो भी नेक्स्ट में पार्ट आएंगे उसमें मैं 20 क्वेश्चंस करवाऊंगा। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में होते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता है कि जो भी मैं क्वेश्चंस करवाता हूँ वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में करवाता हूं, यानी बाइलिंगुअल करवाता हूं, जैसे आपके एग्जाम में होता है उसी प्रकार से। और सभी क्वेश्चन जो हैं ये एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो एक भी क्वेश्चन को मिस मत करना। और वीडियो के लास्ट में कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना कि आपका स्कोर कितना था, आपने कितने क्वेश्चन सही किए आउट ऑफ 15 और आप कहां से हो। ठीक है, वीडियो को शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले बोलना चाहूंगा कि अगर आप चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना इंडियन Navy MR की बेस्ट प्रिपरेशन के लिए।
तो दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने एक से लेकर के पंद्रह तक किया था, अभी हम सोलह नंबर से लेकर के तीस तक कंप्लीट करेंगे इस पार्ट के अंदर। तो शुरू करते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन है, ज्वालामुखी उद्गार के निम्नलिखित प्रकारों में से कौन सा एक प्रायः विस्फोटक नहीं होता है? Which one of the following types of volcano eruptions is not often explosive? Plinian, Hawaiian, Strombolian और वोल्केनियन। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन ए यानी पीलियन। पीलियन एक ऐसा विस्फोटक है यानी ज्वालामुखी उद्गार का प्रकार है जो कि विस्फोटक नहीं होता। ठीक है, ये इस प्रकार का उद्गार का प्रकार है, किसका? ज्वालामुखी का, यानी कि Plinian is a type of volcano eruptions which is not often explosive, Plinian होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 17 नंबर, कौन सी भूकंपी तरंग तरल माध्यम से होकर नहीं गुजर सकती? Which seismic wave can not pass through the liquid medium? P, L, S और नन। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन नंबर बी यानी एल। एल भूकंपी तरंगे जो हैं ये तरल माध्यम से होकर के नहीं गुजर सकती हैं। L seismic wave can not pass through the liquid medium, liquid medium से होकर के ये नहीं गुजर सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है न्यूनतम जीवांश की मात्रा वाली मिट्टी है। The soil with the minimum life span is chernozem, podzol, chestnut और लेटेराइट। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी लेटेराइट। लेटेराइट मिट्टी जो होती है ये न्यूनतम जीवांश की मात्रा वाली मिट्टी है। The soil with the minimum life span is laterite. इसमें जीवांश की जो मात्रा होती है वो बहुत ही कम या फिर ऐसा बोल सकते हैं कि न्यूनतम यानी नौ के बराबर होती है। किसमें? लेटेराइट में, लेटेराइट मिट्टी में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुपरसोनिक विमानों की उड़ान के लिए सर्वाधिक सुविधाजनक वायुमंडलीय परत है। The most convenient atmospheric layer for the flight of supersonic planes is troposphere यानी क्षोभ मंडल, स्ट्रेटोस्फेयर समताप मंडल, मीडियम मध्य मंडल और आयन मंडल आयनोस्फेयर। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन नंबर बी यानी कि समताप मंडल। समताप मंडल जो है ये सुपरसोनिक विमानों की उड़ान के लिए सर्वाधिक सुविधाजनक वायुमंडलीय परत है। The most convenient atmospheric layer for the flight of supersonic planes is stratosphere. अब इसके बारे में अगर हम बात करें समताप मंडल के बारे में, तो इसकी हाइट जो होती है भूतल से यानी पृथ्वी के तल से इसकी हाइट होती है आठ किलोमीटर से लेकर के, यानी रेंज आठ किलोमीटर से लेकर के पचास किलोमीटर के बीच में। याद रखिएगा आठ से लेकर के पचास किलोमीटर के बीच में। अच्छा, और यहाँ पे जो है भूतल की तुलना में, यानी जो हमारी पृथ्वी की तल है उसकी तुलना में यहाँ का वायु दाब होता है वन बाई पंद्रह सौ, इतना होता है यहाँ का वायु दाब यानी एयर प्रेशर वन बाई पंद्रह सौ भूतल की तुलना में। आठ किलोमीटर से लेकर के पचास किलोमीटर के बीच में ये होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहाँ है? Where is the highest density of earth's atmosphere? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल और आयन मंडल। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन ए यानी क्षोभ मंडल। क्षोभ मंडल जो है इसमें पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व होता है। The highest density of earth's atmosphere is in troposphere. किसमें? क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल की अगर बात की जाए, इसके बारे में फैक्ट्स की बात की जाए, तो पहला फैक्ट ये है कि यह वायुमंडल की सबसे निचली यानी सबसे नीचे की लेयर है, सबसे निचली परत होती है। दूसरा, इसकी हाइट जो है वो ध्रुवों पर होती है आठ किलोमीटर। क्या ध्यान रखिएगा, ध्रुवों पर आठ किलोमीटर और विषुवत रेखा पर होती है इसकी 18 किलोमीटर। ठीक है, ये ऊंचाई की बात हो रही है, ऊंचाई ध्रुवों पर 8 किलोमीटर और विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर होती है। ठीक है, और ये जो है इसमें वायुमंडलीय जितनी भी घटनाएँ हैं, आंधी, तूफान, बारिश, बादल, सब कुछ इसी में होता है। इसी मंडल में सभी वायुमंडलीय घटनाएँ घटती हैं। नेक्स्ट है, दीर्घ रेडियो तरंग वायुमंडल की किस परत द्वारा परावर्तित होती है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल और क्षोभ सीमा। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन सी यानी कि आयन मंडल। आयन मंडल के द्वारा जो है दीर्घ रेडियो तरंगे इसी परत के द्वारा परावर्तित होती हैं, परावर्तित हो जाती हैं।
दोस्तों, आयन मंडल की वजह से जो जो रेडियो तरंगे हैं, यानी जो रेडियो वेव्स हैं, वो अच्छे से रिफ्लेक्ट हो पाती हैं और हमें आसानी होती है बहुत सारी चीज़ों में, किसी भी चीज़ के प्रसारण में, इन सब में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी वायुमंडलीय परत ओजोन गैस से समृद्ध है? Which of the following is the atmospheric layer rich in ozone gas? Troposphere, stratosphere, medium और आयनोस्फीयर। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि समताप मंडल। स्ट्रेटोस्फेयर जो है ये जो वायुमंडलीय परत ओजोन गैस है, ओजोन गैस से समृद्ध है। अगर हम ओजोन लेयर की बात करें तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, समझ लो कि अगर आप जीवित हो तो ओजोन लेयर की वजह से ही जीवित हो, ओजोन लेयर की वजह से ही आप जीवित हो। अब जो ओजोन लेयर है ये स्ट्रेटोस्फेयर में तो होती है, लेकिन वो निचले पार्ट में, यानी 10 से लेकर के 50 किलोमीटर, पृथ्वी से 10 से लेकर के 50 किलोमीटर के बीच में ये होती है। इसका फ़ायदा क्या है अब सुन लो, वैसे पहले भी बता चुका हूँ लेकिन अब फिर से सुन लो। सूर्य से एक किरण निकलती है जिसका नाम है अल्ट्रा वायलेट रेज, यानी पराबैंगनी किरणें। ये जो किरणें हैं अगर ये डायरेक्ट हमारे पृथ्वी पे आए तो क्या होगा, कोई जीवन नहीं होगा, कोई जीवित नहीं बचेगा, अनेक तरह की बीमारियाँ हो जाएँगी और सत्यानाश सर्वनाश हो जाएगा मानव जीवन का या फिर अन्य जो जीवित प्राणी है उनके जीवन का। अब ये अल्ट्रा वायलेट रेज जो है इन्हें रोकता कौन है? इन्हें रोकती है ओजोन परत। ओजोन लेयर जो है रोक लेती है और इसमें जो भी किरणों में शक्ति आती है उसका 93 टू 99% जो हिस्सा है, पार्ट है, वो ये ऑब्जर्व कर लेती है, यानी कि अवशोषित कर लेती है उससे। तो जो बचता है 7 से लेकर के 1% या फिर 1 से लेकर के 7%, वो उतना हानिकारक नहीं होता है और उससे हम आराम से जीवन जी सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे जीवन के लिए, यानी पृथ्वी पे जीवन के लिए। ठीक है, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं, संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित होते हैं? Which communication satellites are located at which atmospheric levels? समताप मंडल, आयन मंडल, क्षोभ मंडल और बहिर्मंडल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी आयन मंडल में। आयन मंडल में संचार उपग्रह जो है वो स्थित होते हैं। कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स जो हैं ये सभी आयन मंडल में, आयनोस्फीयर में हैं, तो इसका महत्व भी आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट है, वायुमंडल की किस परत को संवहन मंडल भी कहा जाता है? Which layer of atmosphere is also known as convection division? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल और मध्य मंडल। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन ए, यानी कि क्षोभ मंडल। जो क्षोभ मंडल है ये वायुमंडल की ऐसी परत है जिसे संवहन मंडल के नाम से भी जाना जाता है। संवहन मंडल यानी कॉन्वेक्शन डिवीजन और कॉन्वेक्शन स्फेयर।
नेक्स्ट है हमारा, वायु दाब में अचानक आने वाली कमी निम्न में से किसका सूचक होती है? The sudden decrease in the air pressure is the indicative of which of the following. स्वच्छ मौसम यानी क्लीन वेदर, तूफानी मौसम स्टॉर्म वेदर, अत्यधिक शीतल मौसम एक्सेसिव कोल्ड वेदर और वर्षा का मौसम रेनी वेदर। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए ऑप्शन बी यानी तूफानी मौसम। अगर वायु दाब में अचानक कमी आती है तो वो इसका सूचक है कि अभी मौसम तूफानी होने वाला है। The sudden decrease in the air pressure is indicative of storm weather. Next है, वायुमंडल के कुछ विशिष्ट भागों में ऊंचाई पर अत्यधिक तीव्र गति के साथ गतिशील पवन व्यवस्था कहलाती है। Extremely high speed at certain altitudes of the atmosphere is called dynamic wind system. चक्रवात, साइक्लोन, एंटी साइक्लोन, जेट स्ट्रम और टी सुनामी यानी सुनामी। राइट आंसर हो जाएगा इसके लिए हमारा ऑप्शन नंबर सी यानी कि जेट स्ट्रम। जेट स्ट्रम बोलते हैं जो कि क्या होता है, वायुमंडल के कुछ विशिष्ट भागों में ऊंचाई पर अत्यधिक तीव्र गति के साथ गतिशील पवन होती है जिसे हम जेट स्ट्रम बोलते हैं। नेक्स्ट है, सभी प्रकार के मौसम संबंधी परिवर्तनों का सर्वाधिक संबंध किससे होता है? Which of the following is most related to all types of meteorological changes? चक्रवातीय क्रिया, साइक्लोनिक एक्शन, ताप परिवर्तन, आर्द्रता परिवर्तन और वायुदाब परिवर्तन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यानी वायुदाब परिवर्तन। सभी प्रकार के मौसम संबंधी परिवर्तनों का सर्वाधिक संबंध वायुदाब परिवर्तन से है। Change in air pressure is most related to all types of meteorological changes. Next है हमारा, निम्नलिखित में से किसके कारण कुहासा होता है? Which of the following causes fog? Condensation यानी संघनन, वाष्पीकरण, इवेपोरेशन, ऊर्ध्वपातन, इलेवेशन और संतृप्ति यानी कि सैचुरेशन। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कि संघनन। कंडेंसेशन की वजह से जो है ये फॉग यानी कुहासा होता है, कुहासा उत्पन्न होता है। ठीक है, कंडेंसेशन कॉजेज फॉग। नेक्स्ट है, संसार का आर्द्रतम स्थान है, the wettest place in the world. Cherrapunji, Mawsynram, Singapore और वायोलील। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि मासिनराम। मासिनराम एक ऐसा स्थान है जो कि संसार का आर्द्रतम स्थान है। The wettest place in the world is Mawsynram. Next है हमारा, विश्व का सर्वाधिक ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है। World's highest active volcano is Kilimanjaro, Chimborazo, Cotopaxi और कैस्कड। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि कोटापैक्सी। कोटापैक्सी एक ऐसा सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि विश्व में सर्वाधिक ऊंचा है, सबसे ऊंचा है कोटा पैक्सी, याद रखिएगा। तो ये आज के हमारे 15 क्वेश्चंस थे। आई होप कि आपको पसंद आए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं एक और वीडियो के साथ। अगर चाहो तो इंस्टा और टेलीग्राम पर ज्वाइन कर लो, लिंक दोनों का डिस्क्रिप्शन में है, आईडी आपकी स्क्रीन पर है। Thank you so much guys.